हेलो फ्रेंड्स, Yummy cook में आपका स्वागत है। आज हम लोग बनाएंगे होटल जैसा Chinese Manchurian, veg Manchurian. ऐसा बनाएंगे जो मुंह में भी घुल जाएगा और एकदम सॉफ्ट हमारा Manchurian बनेगा। तो यहाँ पे आप पूरा वीडियो मेरा एंड तक देख, मैं ऐसे टिप्स के साथ बताऊंगी आपको। यहाँ पे मैंने एक गोभी पत्ता लिया है और उसको हम लोग काट के चॉप करेंगे। अगर आपको चॉप नहीं करना है तो आप कद्दूकस भी कर सकते हो, लेकिन चॉपर में ये बढ़िया हो जाता है और हमारा काम भी कम रहता है। तो इसको हम काट के बारीक वाली चॉपर में चॉप कर देंगे। तो इसको चॉपर की मदद से हम कर देंगे, ये बढ़िया से अच्छे से हो जाएगा। तो ये चॉपर में कर दिया मैंने। यहाँ पे हमको माप के लेना है Manchurian के लिए गोभी पत्ता। तो ये मैंने ले लिया है गोभी, ये दो Cup है। तो मैंने एक बाउल में ले लिया। उसके अंदर हम मसाला ऐड करेंगे। तो पहले मैं नमक ऐड कर दूंगी टेस्ट के हिसाब से, लाल मिर्ची मैं ऐड कर दूंगी, आधी टेबलस्पून में garam masala लूँगी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तीन टेबलस्पून में कॉर्नफ्लोर लूँगी और तीन टेबलस्पून में मैदा ऐड करूँगी। इसमें क्या होगा कि बहुत ही अच्छा हमारा बाइंडिंग हो जाएगा और अच्छे से हमारा Manchurian बढ़िया बनेगा और एकदम सॉफ्ट भी रहेगा। इसके अंदर हम लोग हरी मिर्ची मैंने पीस के रखी है, हरी मिर्ची है, लहसुन है और अदरक की पेस्ट है। इसको मिक्स करेंगे। ये हमको पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि गोभी पत्ता का जो पानी रहता है उससे ही हमारा आटा ये बन जाएगा, तो हमको पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर किसी को ज़रूरत पड़े तो हम थोड़ा-थोड़ा एक-एक चम्मच करके ही डालेंगे। इसको हमको ढीला जैसा आटा नहीं गूँथना है। तो ये हमने रेडी कर दिया है। आप देख सकते हो कि रोल बन रहा है हमारा। तो ये रेडी है। अभी इसके छोटे-छोटे बॉल्स हम लोग बना देंगे। तो इसका सारा बॉल्स बना के रेडी कर देंगे। तो हम रेडी करके तेल में इसको तलने के लिए चेक करेंगे कि ये हमारा अच्छे से तल रहा है कि नहीं। तो मैंने तेल रख दिया था और ये मीडियम फ्लेम पे ही हम करेंगे। और ये आप ध्यान में रखना कि हमको कॉर्नफ्लोर और मैदा माप से ही लेना है, ज़्यादा देर नहीं डालना है, क्योंकि हमको गोभी पत्ता का टेस्ट आना चाहिए। अगर आपने ज़्यादा ऐड किया तो उसमें कच्चापन लगेगा और एकदम हमारा सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो आप इसको ध्यान में फॉलो करके ही सारा करना। और यहाँ पे हम धीमी आंच पे ही करेंगे, बहुत फास्ट गैस पे नहीं करना है ये। इसको हम घुमा देंगे थोड़ा और उसके बाद हम थोड़ा सा ब्राउन कलर होगा तब हम इसको निकालेंगे। इसको हम वापस घुमाएंगे। अभी भी ये कच्चा है तो हम थोड़ी देर के लिए इसको फ्राई करेंगे।
तो इसका थोड़ा कलर चेंज होगा तो अंदर से ये सॉफ्ट भी रहेगा और ऊपर से क्रिस्पी रहेगा। इसको अभी हम चेक कर रहे थे वापस, तो ये अभी भी बाकी है। अभी ये रेडी हो गया है तो हम इसको निकाल देंगे। तो सारे Manchurian हम ऐसे ही बना देंगे। इसके वड़े हमको रेडी करके रख सकते हैं। अगर आपके यहाँ गेस्ट आते हैं तो भी आप बना के रखोगे तो फटाफट हमारा Manchurian रेडी हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हो बहुत बढ़िया लुक आ रहा है। अभी कढ़ाई मैंने ली है, उसके अंदर मैंने दो टेबलस्पून Oil लिया है। एक टेबलस्पून मैंने लहसुन को बारीक काट लिया था, अदरक को मैंने बारीक वाला काट दिया था और इसके अंदर हम हरी मिर्ची डालेंगे। इसमें आपको ज़्यादा नहीं डालना है, तीखा बहुत हो जाएगा तो। जिसको जैसा टेस्ट चाहिए वैसे आप डाल सकते हो मिर्ची का। और इसको हम फ्राई करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं हरा वाला प्याज है वो मैंने काट के रखा है, वो ऐड कर देंगे इसके अंदर। उसको भी थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। ये फास्ट गैस पे ही हम करेंगे। अभी capsicum मैंने काट के रखा था वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसको थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे और उसके बाद यहाँ पे हम Soya Sauce ऐड करेंगे आधी टीस्पून। उसके बाद मैं यहाँ पे चिली Sauce ले रही हूँ एक टीस्पून। उसके बाद यहाँ पे हम Sauce डालेंगे Tomato केचप, वो भी एक टेबलस्पून डालेंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसको अच्छे से पकाएंगे। फिर इसके बाद हम थोड़ा उबाल आएंगे तो एक कॉर्नफ्लोर मैंने 1 स्पून लिया है और पानी, उसकी स्लरी बनाई है और इसके अंदर ऐड कर दी है। इसको भी हम दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि हमारा जो Manchurian है बहुत Tasty बनेगा। और इसके अंदर हम वड़े डाल देंगे जो बना के रखा है हमने। इसको आप पकौड़ी की तरह भी बना सकते हो। अभी इसमें थोड़ा पानी मैं ऐड करूँगी और इसके अंदर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे तो सारा Sauce का भी टेस्ट अंदर चला जाएगा और बहुत ही अच्छा Tasty बनेगा आपका veg Manchurian. और हम जो होटल में खाते हैं वैसा ही टेस्ट आपको यहाँ पे ऐसे ही मिलेगा आप बनाओगे तो। ये मेरा रेडी हो गया है veg Manchurian. अभी इसको हम सर्व करते हैं। तो यहाँ पे लुक वाइज Yummy और Tasty, आप देख सकते हो कितना बढ़िया लुक आ रहा है और खाने में बहुत Tasty है। ऊपर से मैंने ग्रीन वाला प्याज डाला है और हरा वाला लहसुन डाला है, तो इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, टेस्ट आएगा। तो ये ज़रूर से आप ऊपर से ऐड करना। और अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी। और फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलना। Thank you for watching. Take care. Bye bye.